Hello students, welcome to Saumya's Commerce Station. So इस वीडियो में भी हम अपना chapter eight communication in a commercial organisation को कंटिन्यू करेंगे। एक पार्ट इसका आ चुका है। इस वीडियो में हम देखेंगे topic relevance of communication for a commercial organisation, मतलब कि एक Commercial Organisation में कम्युनिकेशन कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड आज के टाइम में अगर देखा जाए तो communication plays a very important role in any commercial organisation. किसी भी Commercial Organisation में कम्युनिकेशन का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों है, वही रीजंस हम देखेंगे। तो ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ही आ सकता है, डी सीधा सीधा आ सकता है कि what is the relevance of communication in a commercial organisation, या फिर आ सकता है कि why is communication essential in a commercial organisation. So इन दोनों तरीके से आपका ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। इसमें एट पॉइंट्स हैं। ये रीजंस हैं कि क्यों कम्युनिकेशन ज़रूरी है, एसेंशियल है किसी भी Commercial Organisation के लिए। ठीक है, तो फर्स्ट जो इसमें रीज़न है आपका वो है इंक्रीज इन साइज। सो देखो, आज के टाइम में जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका साइज़ बहुत एक्सपैंड कर रहा है। जैसे ही जैसे लोगों को गुड्स की ज़्यादा ज़रूरत होती है, गुड्स एंड सर्विसेज की, तो बिजनेस को उनका प्रोडक्शन भी बढ़ाना पड़ रहा है। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए उन्हें ज़्यादा लोगों की ज़रूरत हो रही है। अगर आप एम एन सीज़ देखो, एम एन सीज़ मतलब मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस, जिनके अलग-अलग देशों में उनके कॉरपोरेशंस, उनकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो उसमें क्या होता है कि एक कंपनी की या एक बिजनेस के कई सारे ब्रांचेज हैं। तो सिंस बिजनेस में जो कॉरपोरेशन है उनका साइज़ इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, तो इतने ज़्यादा लोगों को मैनेज करने के लिए, इतने ज़्यादा लोगों से कम्युनिकेट करने की नीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन टेक्निक्स को यूज़ करना पड़ता है। अब जैसे आज के टाइम में एक कंपनी, फॉरेन की कंपनी के लिए लोग इस इंडिया में काम कर रहे हैं, इंडियन कंपनी जो है उसके लिए लोग फॉरेन में भी काम कर रहे हैं। तो कंपनी एक जगह है, काम पूरे वर्ल्ड वाइड हो रहा है। ठीक है, कैसे हो रहा है? क्योंकि कम्युनिकेट कंपनी उन सबसे कर पा रही है और अपना बिजनेस बहुत ही लार्ज स्केल पे कर पा रही है। तो लार्ज स्केल पे बिजनेस होने के लिए कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है और क-, इसीलिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन टेक्निक्स को बिजनेस यूज़ कर रहा है। तो बिजनेस का साइज़ बढ़ना एक रीज़न है जिसके लिए कम्युनिकेशन करना, कम्युनिकेशन के टूल्स यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है आज के टाइम में। ठीक है, ये आपका फर्स्ट पॉइंट है। सेकेंड पॉइंट आपका कहता है ग्रोइंग स्पेशलाइजेशन। ग्रोइंग स्पेशलाइजेशन, तो इस पॉइंट का क्या मतलब है, स्पेशलाइजेशन से यहाँ पर क्या मतलब है? देखो बिजनेस में आपने देखो, आपको पता है डिपार्टमेंट्स होते हैं। ठीक है, डिपार्टमेंट्स वाला चैप्टर हमने करा है, functioning of a commercial organisation. उसमें हमने देखा था कि एक बिजनेस में कई सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। किसी भी, अ, बिजनेस में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप पूरा प्रॉपर देखो तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो ऐसा क्यों है? स्पेशलाइजेशन हो गई है।
एक डिपार्टमेंट एक पर्टिकुलर काम में स्पेशलाइज्ड है। जो भी काम, जितना भी पूरा काम एक बिजनेस में होना है, उस काम को डिवाइड कर दिया है हम लोगों ने अलग-अलग फील्ड्स में, और वो क्लासिफिकेशन जो हमने करी बहुत नैरो करी। जैसे कि एक बिजनेस का जितना भी प्रोडक्शन का काम है वो एक डिपार्टमेंट देखेगा, जितना फाइनेंस का काम है वो एक डिपार्टमेंट देखेगा, सेल्स का काम एक डिपार्टमेंट देखेगा, मार्केटिंग का काम एक डिपार्टमेंट देखेगा। पहले क्या होता था, जब इतनी ज़्यादा स्पेशलाइजेशन नहीं थी तो ये होता था कि फाइनेंस का काम और उसके साथ और काम भी जो है एक डिपार्टमेंट देख लेता था, प्रोडक्शन और सेल्स का काम दोनों का काम एक ही डिपार्टमेंट देख लेता था। अब क्या है, ये डिवीजन ऑफ वर्क और नैरो हो गई है और ज़्यादा ज़्यादा स्पेशलाइज्ड काम हो गया है, प्रोडक्शन का काम सेल्स का काम से अलग हो गया है। तो जो ये इतने डिप-, जो डिवीजन ऑफ वर्क इतना नैरो हो गया, इससे मतलब है कि बिजनेस में स्पेशलाइजेशन आई है। तो since because of growing specialisation communication कैसे ज़रूरी है, अब आप ये पूछोगे। अब देखो होता क्या है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को लो और सेल्स डिपार्टमेंट को लो। सेल्स डिपार्टमेंट का क्या काम होगा, सामान सेल करना, ठीक है, लोगों से ऑर्डर लेना, उनको सामान बेचना। सामान उनके पास आएगा कहाँ से, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से आएगा, जब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोड्यूस कर लेगा गुड्स को। अब सेल्स डिपार्टमेंट और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के बीच में अगर कम्युनिकेशन नहीं होगी तो सेल्स डिपार्टमेंट को कैसे पता चलेगा कि हमें कितने ऑर्डर्स लेने हैं। जब सेल्स डिपार्टमेंट प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से कम्युनिकेट करेगा तभी उसे पता चलेगा कि कितना सामान, कितना गुड्स हमारे पास है, और उसी के हिसाब से सेल्स डिपार्टमेंट लोगों से ऑर्डर्स लेगा, क्योंकि फिर उतने ही प्रोडक्ट्स को वो सेल कर पाएगा। अब कम्युनिकेशन जब तक नहीं होगी डिपार्टमेंट्स के बीच में तो वो कैसे काम करेंगे। फाइनेंस डिपार्टमेंट जब तक बाकी डिपार्टमेंट से इंटरैक्ट नहीं करेगा, कम्युनिकेट नहीं करेगा, तब तक उन्हें कैसे पता चलेगा कि हमें कैसे बजट बनाना है, कैसे एक्सपेंसेस करने हैं, कितने और तरीके से हमको पैसे लाना है बिजनेस के अंदर। तो इस तरीके से सिंस ग्रोइंग स्पेशलाइजेशन हो रही है, स्पेशलाइजेशन बहुत हो रही है आज के बिजनेस में, डिपार्टमेंट्स क्रिएट हो रहे हैं जो अपना पर्टिकुलर काम देख रहे हैं, उन डिपार्टमेंट्स के बीच में कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। So this is another reason for increase communication in the commercial organisations. ये आपका सेकेंड रीज़न था। अब हम लोग आते हैं थर्ड पॉइंट में। थर्ड रीज़न आपका है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स, इस पॉइंट से क्या मतलब है? ये पॉइंट कह रहा है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। क्या कह रहा है? टेक्नोलॉजिकल मतलब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, इन्वेंशन, साइंस, टेक्नोलॉजी, इससे रिलेटेड बात हो रही है। एडवांसमेंट मतलब टेक्नोलॉजी में ग्रोथ। तो अब आप पूछोगे कि टेक्नोलॉजी में अगर ग्रोथ हो रही है तो इसका कम्युनिकेशन से, एक बिजनेस के अंदर कम्युनिकेशन से क्या लेना देना है? देखो, जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है, कोई नया, कोई चेंज होता है, तो जनरली लोग, नॉर्मल जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, ह्यूमन बीइंग्स की ये टेंडेंसी होती है कि वो उस चेंज को नहीं करते हैं, वो उस चेंज को रेजिस्ट करते हैं, नई टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ नहीं करना चाहते हैं। तो ये जो रेजिस्ट है, रेजिस्ट वाला नेचर है एक ह्यूमन बीइंग का, यही एक एम्प्लॉय के अंदर भी होता है। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है और फैक्ट्री में वर्कर्स काम कर रहे हैं, अब फैक्ट्री वाला जो ओनर है उसको पता चला कि ये मशीन जो है, अब ये मशीन्स पुरानी हो गई हैं, मार्केट में नई टेक्नोलॉजी आई है एंड हमें उसको यूज़ करना चाहिए। तो अगर वो नई टेक्नोलॉजी को लाना चाहेगा अपनी फैक्ट्री में तो उसको अपने वर्कर्स को समझाना पड़ेगा कि अब उन्हें एक नई टेक्नोलॉजी से काम करना है। जो पुरानी टेक्नोलॉजी जिस पे उनको आदत थी काम करने की पुरानी मशीन्स में, वो मशीन्स उन्हें नहीं यूज़ करनी है, नई मशीन्स आएंगी और उन नई मशीन्स को यूज़ करने के लिए उनको फिर से ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। तो ये बात कम्युनिक वर्कर्स को समझाना और उनको रेडी करना to accept the change, to accept the new technology and to get training in that new technology, ये एक कम्बरसम टास्क होता है। ये आसान काम नहीं, क्योंकि ह्यूमन बींग्स डायनेमिक हैं, चेंज को रेजिस्ट करते हैं। नई टेक, अब आपको एक चीज़, अ, समझ आएगी, जैसे इंडिया में एग्रीकल्चर जैसे स्पेशली है, तो एग्रीकल्चर में क्या है ना, फार्मर ज़्यादातर रेजिस्टिव है नई मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करने में। वो फार्मिंग का काम जो है उ-, उसी पुराने तरीके से करने में बिलीव करते हैं। अगर नई टेक्नोलॉजी आ रही है जैसे बाकी फॉरेन कंट्रीज़ यूज़ कर रही है, तो फार्मर्स यहाँ पे थोड़े रेजिस्ट करते हैं, उनको नई टेक्नोलॉजी नहीं यूज़ करना है, ठीक है। तो पर बिज़नेस में ऐसा क्या है, बिज़नेस में स्पेशली ये करना ज़रूरी है, नई टेक्नोलॉजी नहीं यूज़ करेंगे तो हम पीछे रह जाएंगे। तो ये जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हो रही हैं नई टेक्नोलॉजी यूज़ करने के लिए, एक मैनेजर को उसको इंसिस्ट करना पड़ेगा अपने एम्प्लॉयज़ को और वर्कर्स को कि वो नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करना सीखे, ट्रेनिंग उसमें ले। तो ये इंसिस्ट करने के लिए कम्युनिकेट करना पड़ेगा, इफेक्टिवली कम्युनिकेट करना पड़ेगा। कम्युनिकेशन आप समझ लीजिए सिंपल बातचीत नहीं होती है, कम्युनिकेशन तब इफेक्टिव होती है जब जो पर्पस है कम्युनिकेट करने का, हमेशा कम्युनिकेशन किसी एक गोल के लिए, एक पर्पस के लिए करी जाती है, फालतू बात नहीं करी जाती है। एक गोल होता है कम्युनिकेशन करने का एंड वो गोल अचीव जब होगा तभी आप बोलोगे कि कम्युनिकेशन आपने इफेक्टिवली करी है। सो रेलेवेंस कम्युनिकेशन का टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स की वजह से भी बढ़ता जा रहा है, ये पॉइंट है। अब उसके बाद देखते हैं fourth point, and fourth point आपका कह रहा है cut throat competition. Cut throat competition, cut throat competition क्या होता है? जैसा आपने ये वर्ड देखा कट थ्रोट, गला काटने वाला कंपटीशन, मतलब कि बहुत ही सेवियर कंपटीशन, बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन। अब आप फिर सोचोगे कंपटीशन अगर बढ़ रहा है तो उससे कम्युनिकेशन का क्या लेना देना। देखो ये आपकी स्पेशली बुक में जो दिया गया है उसमें दो टर्म्स यूज़ हैं, लिबरलाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। लिबरलाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन अपने में पूरे चैप्टर है इकोनॉमिक्स के जो आप पढ़ोगे, अ, एलेवेंथ क्लास में। हुआ क्या था अभी के लिए बस इतना समझिए कि हमारी इकोनॉमी में, इंडियन इकोनॉमी में जब हमारा देश आज़ाद हो गया था उसके बाद एलपीजी एक पॉलिसी आई थी जिसमें L stand for liberalisation, P stand for privatisation and G stand for globalisation. Liberalisation, globalisation ये पॉलिसीज़ आई थी अभी आपको समझने की ज़रूरत नहीं है। उस पॉलिसी के आने के बाद क्या हुआ था, कंपटीशन बहुत बढ़ गया था, स्पेशली पब्लिक, प्राइवेट और फॉरेन बैंक्स में। ठीक है, अभी आपको इस कॉमर्स के पर्पज़ से समझना है। तो इसमें स्पेशली कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और सिंस कंपटीशन जब बढ़ता है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कस्टमर्स अपने क्रिएट करना। अभी जब टेंथ क्लास में आप पढ़ोगे तो उसमें आप मार्केटिंग पढ़ोगे, मार्केटिंग कैसे करी जाती है, मार्केटिंग में एक आप पढ़ोगे प्रमोशन मिक्स, प्रमोशन मिक्स और प्रमोशन मिक्स में वो सारी चीज़ें आती हैं जिसका यूज़ एक बिजनेस करता है अपने गुड्स या सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए, कस्टमर को परसुएट करने के लिए, बोलने के लिए कि आप हमारा सामान ही खरीदो। कंपटीशन क्या है कि एक बिजनेस चाहेगा हमारे गुड्स एंड सर्विसेज बिके, दूसरे के गुड्स एंड सर्विसेज के कंपैरिजन में हमारी ज़्यादा हो, हमारे गुड्स एंड सर्विसेज लोग पसंद करें। तो उसके लिए हमें लोगों से जाके इंटरेक्ट करना है, लोगों को समझाना है कि हमारा गुड क्यों दूसरी कंपनी से बेटर है, एंड उसके लिए हमें परसुएशन करना पड़ेगा, एडवर्टाइजमेंट करने पड़ेंगे, पब्लिसिटी करनी पड़ेगी। एंड ये सारी चीज़ों में कम्युनिकेशन ही कर रहे हो आप, आप कस्टमर से कम्युनिकेट कर रहे हो कि कस्टमर आपके सामान को, आपकी सर्विसेज को खरीदे। सो, इसलिए because of cut throat competition जो कि एलपीजी पॉलिसी के बाद हुआ था, उसके बाद कंपटीशन बहुत बढ़ गया था, इसलिए बिजनेस फर्म्स को कस्टमर्स के साथ कम्युनिकेट करने की ज़रूरत और बढ़ गई, क्योंकि अब उनको कंपटीशन फेस करना है, उनको अपने गुड्स को ज़्यादा बेटर बनाना और उनको ये करना है कि लोग उन्हीं के गुड्स को खरीदें, एक पर्टिकुलर बिजनेस की बात अगर करी जाए तो। इसलिए कम्युनिकेशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हो गया आज के टाइम में किसी भी बिजनेस, किसी भी Commercial Organisation के लिए। अब हम लोग देखते हैं फिफ्थ पॉइंट। फिफ्थ रीज़न अगर देखो तो ये कहता है आपका trade union movement. Trade union होता क्या है? ट्रेड यूनियन देखो, ट्रेड यूनियंस बेसिकली क्या है, लेबर यूनियंस। जैसे आपने सुना होगा ट्रेड यूनियंस में क्या होता है, जैसे एक बिजनेस है, ठीक है, फॉर एग्जांपल एक बैंक है, बैंक में कई सारे एम्प्लॉयज़ काम करते होंगे। अब क्या होगा, जितने एम्प्लॉयज़ हैं वो सब अपने बेनिफिट के लिए कि उनके बेनिफिट, स्पेशली बेनिफिट छोड़ो, अपने राइट्स, एम्प्लॉयज़ के राइट्स ना हैम्पर हो, तो वो क्या करते हैं कि एक यूनियन बना लेते हैं। जैसे आपने लेबर यूनियंस का सुना होगा, फैक्ट्री में जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनकी यूनियंस बनी होती हैं। मतलब क्या है, जैसे सबसे सिंपल एग्जाम्पल कॉलेजेस स्कूल्स में क्या होता है, स्टूडेंट यूनियन बने होते हैं। स्टूडेंट यूनियन का क्या काम होता है, स्टूडेंट्स के राइट्स ना हैम्पर हो, स्टूडेंट्स को कोई तकलीफ हो तो वो बात सीनियर्स तक पहुँचाने का काम किसका होता है, स्टूडेंट यूनियन के लीडर का होता है। इसी तरीके से एक बिजनेस में, Commercial Organisation में जो एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, जो वर्कर्स काम करते हैं, उनके भी यूनियंस बने हुए होते हैं ताकि उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं, उनके जो ग्रीवेंसेस हैं, वो सीनियर्स को और बाकी ऊपर जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको जाकर बताई जाए ताकि उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके।
तो ट्रेड यूनियन मूवमेंट में ये कहा गया कि बैंकिंग सेक्टर में एम्प्लॉय यूनियंस बहुत स्ट्रॉन्ग और बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं। Management must consult the union leaders on several matters. अब ये यूनियन वाला सिस्टम इतना ज़्यादा प्रिवेल हो जाता है कि बैंक में अगर एम्प्लॉय का यूनियन बना है तो बैंक मैनेजर्स को उस एम्प्लॉय यूनियन से कम्युनिकेट करना पड़ेगा before passing any policy, before making any changes. कुछ भी चेंज करने से पहले, कुछ भी डिसीजन लेने से पहले उनको यूनियन से कंसल्ट करना पड़ेगा कि whether they are agreeing with that और नॉट, ठीक है। तो इसलिए क्या है, कम्युन-, इसमें भी क्या है, आपको कम्युनिकेट ही तो करना है, मैनेजर को बात ही तो करनी है। तो वही है कि ट्रेड यूनियन मूवमेंट की वजह से यूनियंस इतने बन गए हैं जिसके वजह, वजह से जो मैनेजर्स हैं उनको, अ, यूनियन मेंबर्स से या यूनियन लीडर से कम्युनिकेट करना पड़ेगा। सो, इसलिए भी कम्युनिकेशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट है, बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल हो गई है। अब देखते हैं सिक्स्थ पॉइंट। सिक्स्थ पॉइंट कहता है ह्यूमन रिलेशंस। ह्यूमन रिलेशंस क्या कह रहा है? ह्यूमन के रिलेशंस। अब यहाँ ह्यूमन रिलेशंस में कौन से ह्यूमन रिलेशंस की बात हो रही है? बिजनेस पर्सपेक्टिव से बात हो रही है। Effective communication between management and employees is necessary to develop mutual trust and confidence. देखो, एक मैनेजर और एक एम्प्लॉय के रिलेशन की यहाँ बात हो रही है। एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में होते कौन है? सुपीरियर्स होते हैं, सबॉर्डिनेट्स होते हैं और लोअर स्टाफ होता है। तो इन सब के बीच में जो रिलेशंस हैं वो सही होने चाहिए, क्योंकि अगर एक मैनेजर और एम्प्लॉय के बीच में रिलेशन सही नहीं होगा then employ manager की बात नहीं सुनेगा, मैनेजर के ऑर्डर्स को फॉलो नहीं करेगा, और जो मैनेजर है वो भी ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करने के लिए एम्प्लॉयज़ को नहीं बोल पाएगा कि तुम काम करो। तो जब तक उनके बीच में एक ट्रस्ट, एक कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड होगा, तब तक वो एक दूसरे का काम, एक दूसरे की बात नहीं सुनेंगे, ठीक है। तो ये ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस डेवलप होने के लिए कम्युनिकेशन करना ज़रूरी है। जब हम किसी से पहली बार मिलते हैं, नए नए मिलते हैं, then हम उनसे उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते हैं, लेकिन जब उनसे कम्युनिकेट करना शुरू करें, जब उनसे बातचीत करना स्टार्ट करते हैं, तो हम कंफर्टेबल हो जाते हैं, हम में एक, एक म्यूचुअल ट्रस्ट, एक कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है बिटवीन द पार्टीज़। तो सिमिलरली एक मैनेजर आपको अपने एम्प्लॉयज़ के साथ भी कम्युनिकेट करना पड़ता है, ताकि अगर मैनेजर कोई ऑर्डर दे रहा है एम्प्लॉयज़ को, तो एम्प्लॉयज़ इतने कंफर्टेबल होने चाहिए कि अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम है, कोई जेन्युइन प्रॉब्लम है, तो वो अपने मैनेजर को बोल सके। अगर ऐसा नहीं होगा तो एम्प्लॉय क्या करेगा, काम तो ले लेगा पर करने, करेगा नहीं इफेक्टिवली, ठीक है। तो उससे ऑर्गेनाइजेशन को ही नुकसान होगा। तो इस वजह से कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया, because अब देखो आज के टाइम पे एम्प्लॉयज़ को एक मशीन की तरह नहीं देखा जाता है, उनको एक ह्यूमन बीइंग की तरह ही ट्रीट किया जाता है। एंड फॉर that purpose एक मैनेजर और एम्प्लॉय के बीच के रिलेशंस बहुत सही होने चाहिए। तो और वो सही कैसे होंगे? इफेक्टिवली कम्युनिकेट करने के बाद। सो ये यहाँ पर ये ह्यूमन रिलेशंस की बात हो रही थी। अब आते हैं सेवेंथ पॉइंट में। Seventh point is public relations.
पब्लिक रिलेशंस और ह्यूमन रिलेशंस में एक डिफरेंस है। जो ह्यूमन रिलेशंस हैं वो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर के ही लोगों की बात हो रही है, मैनेजर एम्प्लॉय के साथ और लोअर स्टाफ जो है उनका एम्प्लॉयज़ और मैनेजर्स के साथ इन रिलेशंस की बात हो रही है। पब्लिक रिलेशंस क्या कहता है? पब्लिक रिलेशंस होते हैं एक बिजनेस का, एक बिजनेस का सोसाइटी के साथ, बिजनेस का गवर्नमेंट के साथ, ठीक है, बिजनेस का बाकी जो फैक्टर्स हैं उन सब के साथ। तो यहाँ पब्लिक रिलेशंस कह रहा है कि society expects more and more from managers, business has to keep the government, distributor, supplier, investor and other sections of the society well informed. देखो पब्लिक रिलेशंस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गए आज के टाइम पे। एक बिजनेस जो है उसको सबको देख के चलना है। अगर बिजनेस कोई है, कोई बिजनेस यूनिट है, तो उसको सोसाइटी को भी देख के चलना है। देखो आज के टाइम पे क्या इतने ज़्यादा राइट्स हो गए हैं लोगों के पास और, अ, इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बिजनेस के ऊपर हो गई हैं, क्योंकि बिजनेस देखो, बिजनेस हो रहा है, प्रोडक्शन का काम हो रहा है, कोई भी काम हो रहा है, पॉल्यूशन होता है, ठीक है। पॉल्यूशन से इफेक्ट किस पर जा रहा है? सोसाइटी पे इफेक्ट हो रहा है। जो इन, जो पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन हो रहा है या लैंड पॉल्यूशन है, तो बिजनेस ही तो है जो क्या कहते हैं, अ, अ, चिमनी से जो भी स्मोक वगैरह निकल रही है या वो डंप कर रहे हैं। नॉर्मल लोग भी करते हैं बट बिजनेस का भी एक इसमें हाथ होता है। तो पॉल्यूशन से इफेक्ट हो रही है society, so they are responsible to the society. अब बिजनेस जो है, बिजनेस के डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो भी बिजनेस अगर कुछ प्रोड्यूस कर रही है कोई सामान, तो डिस्ट्रीब्यूटर वो लोग होते हैं जो उस बिजनेस के सामान को अलग-अलग जगह पे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। सप्लायर्स उस बिजनेस को अपना काम करने के लिए, प्रोडक्शन करने के लिए जो लोग रॉ मटेरियल सप्लाई करेंगे या और मशीन सप्लाई करेंगे, तो वो सप्लायर्स हो गए। जो बिजनेस के कस्टमर्स हैं, तो एक बिजनेस के बाहर, एक उस ऑर्गेनाइजेशन के बाहर की जितनी पार्टीज़ हैं, चाहे वो सोसाइटी हो, चाहे वो कस्टमर हो, इन्वेस्टर हो जिसने बिजनेस में पैसे लगाए हैं, सप्लायर हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, उन सब के साथ भी बिजनेस को बहुत कॉर्डियल रिलेशंस मेंटेन करना पड़ेगा। एंड वो करने के लिए भी कम्युनिकेशन ज़रूरी है। कम्युनिकेट करके ही हम म्यूचुअल ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस डेवलप कर सकते हैं। तो ह्यूमन रिलेशंस, मैनेजर एम्प्लॉय के relations, public relations, relation of the business with the society, customer, investor, supplier. तो ये दोनों पॉइंट से भी यही क्लियर हो रहा है कि कम्युनिकेशन आज के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट हो गई है फॉर एनी Commercial Organisation. अब लास्ट एट्थ पॉइंट है आपका, which is saying personal asset. Personal asset, personal asset का क्या मतलब है? असेट क्या होता है? असेट देखो, असेट का अगर आप जनरल समझो तो असेट वो चीज़ जो हमारे पास है, जो रिसोर्स हमारे पास है। एक बिजनेस के पर्सपेक्टिव से सोचो तो असेट वो रिसोर्सेज होते हैं जिनसे बाद में वो कैश या मनी जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अभी आपके पास कोई भी सामान, आपका फ़ोन आपके पास असेट है क्योंकि आप इसको बेच के पैसे ले सकते हो, या आप अभी अपने फ़ोन को यूज़ करके नॉलेज गेन कर रहे हो, ठीक है। आपके घर पे जो सामान है वो असेट है, तो ये सब असेट्स होते हैं हमारे। पर्सनल असेट क्या है? हमारा पर्सनल असेट क्यों? हमारा खुद का असेट हमारे लिए रिसोर्स है कम्युनिकेशन। ऐसा क्यों हो रहा है आज के टाइम पे?
या पहले भी ऐसे ही होता था, बट आज के टाइम पे स्पेशली कम्युनिकेशन अगर किसी पर्सन की, किसी इंडिविजुअल की बहुत इफ़ेक्टिव है, बहुत अच्छी है, तो वो उसको कई जगह पर, आप बोल सकते हो कि उसको कई जगह पर हेल्प करती है। जैसे फॉर एग्जांपल आप किसी भी प्रोफेशन को देखो, चाहे आप टीचिंग का देखो, लॉयर्स का देखो, चाहे आप बिजनेस में ही देखो, कम्युनिकेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कम्युनिकेशन एक स्किल है। लोग आजकल कम्युनिकेशन क्लासेस भी लेते हैं। एक मैनेजर को हमेशा कम्युनिकेट करना पड़ता है। मैनेजर के लिए कम्युनिकेशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैनेजर को ना केवल अपने से लोअर लोगों से कम्युनिकेट करना है, अपने एम्प्लॉयज़ से, वर्कर्स से, इवन जो लोएस्ट स्टाफ है, जो स्टाफ काम कर रहा है, चाहे वो क्लीनर हो, चाहे वो वॉचमैन हो, उस मैनेजर को अपने सीनियर से, कंपनी के सीईओ से, उनसे भी कम्युनिकेट करना है। तो ऐसे बोला जाता है ना, मैनेजर को दोनों भाषाएँ आनी चाहिए, एक फॉर्मल भाषा जिससे वो अपने सुपीरियर से कम्युनिकेट करेगा और एक नॉर्मल भाषा, लोकल लैंग्वेज जिससे वो अपने सबॉर्डिनेट से कम्युनिकेट करेगा। और कम्युनिकेट करना एक आर्ट है, इट इज़ अ स्किल, चाहे किसी भी प्रोफेशन को देखो। तो अगर किसी पर्सन के पास कम्युनिकेशन स्किल है आज के टाइम पे, देन ही वो अपने प्रोफेशन में या अपने बिजनेस में इन्हांस कर सकता है, उसको इन्हांस कर सकता है, इफेक्टिवली परफॉर्म कर सकता है। तो यही इसीलिए बोला गया कि कम्युनिकेशन एक पर्सनल असेट है for anyone in today's generation, in today's era. So यही बताया गया इस पॉइंट में कि इसलिए कम्युनिकेशन ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी प्रोफेशन में आपको कम्युनिकेशन आनी ही चाहिए, specially in the profession of management. ठीक है, तो ये एट पॉइंट्स थे। इन एट पॉइंट्स को आप लिखोगे अगर आपके क्वेश्चन में आएगा कि what is the relevance of communication in commercial organisation, या अगर आता है कि कम्युनिकेशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्यों होनी चाहिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के, क्या ज़रूरत है उसकी, तो उसमें आप इन एट पॉइंट्स को लिखोगे। क्यों रीजंस है, फर्स्ट इसकी बिजनेस का साइज इंक्रीज हो चुका है, ग्रोइंग स्पेशलाइजेशंस, इतने सारे डिपार्टमेंट्स बन गए हैं, उनको आपस में कम्युनिकेट करना है। थर्ड इज टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, नई टेक्नोलॉजी आएगी तो उसको कम्युनिकेट करना, to make the people change themselves, ठीक है, and to, to accept the new technology, इसके लिए कम्युनिकेशन ज़रूरी है। कट थ्रोट कॉम्पिटिशन हो गया। देन उसके बाद trade union movement, human relation, public relation and personal asset है communication. So these are the points जिससे आप इस पॉइंट को प्रूव कर सकते हो। And I hope you understood this. Next video में हम देखेंगे आगे का जो भी इसमें चैप्टर में आएगा वो सारी चीज़ें देखेंगे एंड धीरे धीरे करके चैप्टर कंप्लीट होगा। And you all study hard, take care of yourself and all the best.